में हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा पावर स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में कंटिन्यूस काफ़ी बेहतर न्यूज आते हुए दिख रहे हैं और अभी हमने देखा कि letter of award S G V N limited की तरफ से हज़ार मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट को लेकर के मिला है। इससे पहले हमने गुजरात की खबर कल के ट्रेडिंग सेशन में सुना था और अगेन आज एक न्यूज़ ट्रेड होते हुए दिख रहा है कि one gigawatt solar EPC order लगभग पचपन सौ करोड़ यानी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ का एस जी वी एन के तरफ से मिलते हुए दिखा है। इस स्टॉक में रिजल्ट से पहले काफ़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हमने देखा है, लेकिन उस न्यूज़ का इम्पैक्ट अभी भी इस स्टॉक के प्राइस पे आते हुए नहीं दिख रहा है। हालांकि मैंने आपको कहा है कि मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए ये एक मल्टीबैगर स्टॉक है और श्योरली इसके प्राइस पे आपको मीडियम टर्म में आते हुए दिखेगा। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर अभी भी इस स्टॉक में कॉशन बनाए रखे। दो सौ चौवन पचपन के ऊपर के क्लोजिंग पर ही इस स्टॉक में एक शानदार अपट्रेंड दिख सकता है। ओवरऑल इस स्टॉक में थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन दो सौ अड़तीस से दो सौ अड़तालीस पचास के प्राइस के बीच दिख सकता है, क्योंकि ओवरऑल मार्केट अभी भी देखेंगे तो वीक है। निफ्टी अपने आज का जो हाई था वहां से लगभग एक परसेंट का गिरावट दिख चुका है। तो टोटली मार्केट इस समय ओवरऑल सेलिंग प्रेशर दिख रहा है, जिसके कारण टाटा पावर में भी आपको तेजी नहीं दिख रहा है। हालांकि निफ्टी को आउट परफॉर्म श्योरली करते हुए दिख सकता है। आज पाँच मई है, कल के ट्रेडिंग सेशन के बाद ही इस स्टॉक का रिजल्ट भी आपको आते हुए दिख सकता है। तो श्योरली अगर invested medium to long term के लिए तो बने रहे, शॉर्ट टर्म ट्रेडर इस स्टॉक को अभी भी अवॉइड कर सकते हैं।